आज हम पढ़ने जा रहे हैं conversion binary number system to decimal number system conversion और फिर decimal number system to binary number system conversion सबसे पहले अगर binary number system to decimal number system conversion देखें कि अगर binary number system का कोई question दिया है उसको हमने करना है decimal number system है base 2 का question है और उसको convert करना है base 10 के question में तो हमने कैसे करना है for example अगर एक question दिया हुआ है 01001 यह binary number system का question है और इसको हमने convert करना है decimal number system में तो हमने करना गया है सबसे पहले हमने जितने भी digits है binary digits उनको लिख लेना है 01001 ठीक है फिर सारे digits को 2 के साथ multiply कर देना है 2 के साथ क्यों क्योंकि यह जिस system को हम convert कर रहे है उसकी base क्या है 2 जिस भी system को हम decimal में जब convert करेंगे तो उसकी base के साथ multiply करेंगे binary number system है तो इसकी base है 2 ठीक है इसलिए हम 2 को multiply करेंगे multiply by 2, 2, 0 multiply by 2 और 2 ठीक है center में सब के हमने plus लगाते जाना है फिर हमने right side से शुरू करना है पहलना जो 2 है उसकी power 0 दूसरे की 1, 2, 3, 4 और so on ऐसे चलता जाएगा ठीक है अब किसी भी चीज की power 0 जो होती है वो क्या होती है 1, 1 multiply by 1 is equal to 1 plus 2 की power 1, 2 और जब 0 से multiply होगी तो यहाँ पे आएगा 0 plus 2 की power 2, 4 multiply by 0 is equal to 0 plus 2 की power 3 is equal to 8, 8 multiply by 1, 8 plus यह भी 0 आजाएगा ठीक है अब हमने इन दोनों को add कर देना है 8 plus 1 is equal 9 यह convert हो गया decimal number system है ठीक है इसकी base लगा दी हमने 10 इसी तरह अगर एक और question solve करें 1, 0, 1, 0, 1 base 2 और इसको convert करना है decimal number system में ठीक है तो बिल्कुल पहले question की तरह हमने पहले सबसे digits लिख लेने है 1 और उसको फिर base के साथ multiply कर देना है multiply by 2, 2, 2, 2 और 2 ठीक है center में सबके plus अब right side से शुरू करना है पहले 2 की पार 0, 1, 2, 3, 4 यहाँ पर भी जैसे हमने किया किसी भी चीज की पार 0 होगी तो वो 1 होगा 1 multiply by 1, 1, plus यह 0 से multiply होके 0, plus 2 की पार 2, 4 multiply by 1, 4 प्लस यह भी 0 हो जाएगा और यह 2 की पार 4 है 4, 8, 16 16 multiply by 1, 16 तो 16 प्लस 4 प्लस 1 इस इकल टू 21 base 10 ठीक है यह convert हो गया binary number system to decimal number system अब अगर decimal number system to binary number system conversion देखें मतलब base 10 का question है और उसे हमने base 2 में convert करना है तो वो कैसे करना है for example अगर question दिगा हो 9, 1, 6 base 10 और इसको करना किस में है binary number system में तो हम क्या करेंगे value को लिखेंगे decimal value को और 2 से divide करतेंगे 2 से क्यों? क्योंकि हम binary number system में कर रहे हैं जिसकी base क्या है? 2, ठीक है? अगर हम binary to decimal करते हैं तो multiply करेंगे 2 से और अगर decimal to binary करेंगे तो फिर divide करेंगे 2 से अब 2, 4, 8 1 चला गया 11 2, 5, 10 फिर 1 चला गया 2, 8, 16 और कुछ भी नहीं बचा ठीक है? जब कुछ नहीं बचा तो 0 लगा देंगे फिर 2 2, 2, 2, 4 2, 2, 2, 4 18, 2, 9, 18 0 लगा देंगे फिर 2, 1, 2 2, 1, 2 2, 4, 8 और 1 यहां पे आजेगा ठीक है? फिर 2 से अगर करे 2, 5, 10 1 यहां पे चला गया 14 बन गया 2, 7, 14 0 2, 2, 4 और 17 बन गया 2, 8, 16 एक बच गया फिर 2, 1, 2 2, 4, 8 कुछ भी नहीं बचा यहां पे 2, 7, 14 2, 3, 6 यहां पे 1 बच गया 2, 1, 2 और यहां पे बच गया अब जब हमने इस सारे को डिवाइड कर लिया फिर इस साइट से हम शुरू करेंगे और यूँ उपर को जाते जाएंगे इस तरह हमने बाइडरी लिखनी है सारी ठीक है यहां से शुरू करेंगे 1 फिर यह वाला 1 फिर उपर को जाते जाएंगे 1, 0, 0 1, 0, 1, 0, 0 ठीक है इस तरह हमने यहां से लेके यहां तक सारे डिजिर्स जो बचे थे उनको लिए तो यह किस नंबर सिस्टम में कनवर्ट हो गया बाइडरी नंबर सिस्टम क्योंकि बाइडरी नंबर सिस्टम में से 1 या 0 होते है तो यह बाइडरी नंबर सिस्टम में अब कनवर्ट हो गया इसी तरह गर एक और कॉस्टन सॉल्ट करें for example 48 decimal है और इसको हमने convert करना है binary number system तो फिर से हम वैसे ही करेंगे value को यहाँ पर put करेंगे और जिस number system में हमने उसको convert करना है उसकी base के साथ उसको divide करने 224 248 0 212 224 0 2612 0 236 0 212 and 1 ठीक है अब यहाँ से हमने शुरू करना है और उपर को जाएंगे यानि 110000 तो यह convert हो गया binary number system में